Hello guys to your channel law is love. आज का टॉपिक है difference between CPC, CrPC and IPC. CPC की फुल फॉर्म है सिविल प्रोसीजर कोड 1908 एंड crpc की फुल फॉर्म है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1973। तो सबसे पहले cpc और crpc में क्या फ़र्क है? cpc जो है वो आपका सिविल केसेस में अप्लाई होता है और जो crpc है वो क्रिमिनल केसेस में अप्लाई होता है। ठीक है, जो सी crpc है उसमें डिटेल्ड प्रोसीजर्स गिवन हैं कि आपको जो है किसी भी ऑफेंसेस के लिए कैसे उसको इन्वेस्टिगेशन करना है, कैसे उसका ट्रायल करना है, कैसे पनिशमेंट्स देनी है, ये सब कहाँ गिवन है crpc में। ओके, तो अगर आप, आ, अब आते हैं cpc में। cpc में अगर आपने कोई डिफ़ॉल्ट किया हुआ है किसी ने और उस पर आपने केस किया हुआ है तो आप उसको इम्प्रिजनमेंट नहीं करवा सकते, यानी कि आप उसको जेल नहीं करवा सकते। उसमें दिया हुआ है कि आप उससे कंपेंसेशन या डैमेजेस क्लेम कर सकते हो, यानी कि आप उससे कंपेंसेशन तो मांग सकते हो बट आप उसको इम्प्रिजनमेंट नहीं करा सकते। पर अगर आप crpc की बात करेंगे तो उसमें आप इम्प्रिजनमेंट दिलवा सकते हो सामने वाले पर्सन को, दैट इज़ एक्यूज्ड को, तो उसको आप लाइफ इम्प्रिजनमेंट यानी कि उम्र कैद और कैपिटल पनिशमेंट यानी कि डेथ पनिशमेंट भी दिलवा सकते हो। ठीक है, तो ये तो था cpc और crpc में डिफरेंस। अब crpc और ipc में जो डिफरेंस है वो बहुत लोगों को समझ नहीं आता है। ipc है इंडियन पीनल कोड 1860। सबसे पहले एक बात समझ लो, इंडियन पीनल कोड यानी कि पूरी इंडिया पे जो भी ऑफेंसेस होंगे, जो भी कुछ भी होगा, हर किसी ऑफेंस में क्या आपको पनिशमेंट्स देनी है वो आपको मिलेंगी इंडियन पीनल कोड से। ये जो इंडियन पीनल कोड है ये पूरी इंडिया पे लगता है but except Jammu and Kashmir, Jammu and Kashmir पे ये नहीं लगता है। ओके, तो इसमें क्या दिया हुआ है, इसमें लिस्ट ऑफ क्राइम्स दी हुई है और उस पर कितनी कितनी पनिशमेंट्स मिलेंगी ये इसमें दिया हुआ है। एग्जाम्पल मर्डर हो गया, किडनैपिंग हो गया, थेफ्ट हो गया, इन सब पे क्या क्या पनिशमेंट्स मिलेंगी ये दिया हुआ है। अब इसमें जो ऑफेंसेस पे पनिशमेंट दी हुई है उसको पनिशमेंट देंगे कैसे, यानी कि उसका इन्वेस्टिगेशन कैसे होगा, ट्रायल कैसे होगा, ठीक है, तो वो प्रोसीजर जो है वो हमें crpc से मिलेगा। Okay, thanks for listening. Please like कर दीजिए करें अगर आपको अच्छा लगता है एंड सब्सक्राइब करें। Thank you for listening, bye bye.